Assalamu Alaikum, हाज़िर खिदमत हूँ एक और नई वीडियो के साथ। जैसे कि आप लोगों को पता होगा, हम लोगों ने एक से सात चैप्टर तक Hissa nazam कवर कर चुके हैं। उससे पहले हम लोग Hissa Nasr को ऑल चैप्टर यानी एक से पंद्रह चैप्टर के सभी चैप्टर को कवर कर चुके हैं। मैं आपके आसानी के लिए, जो भी न्यू स्टूडेंट हैं सभी के आसानी के लिए मैं प्लेलिस्ट बना चुका हूं अपना ही channel AS Urdu Education YouTube channel के प्लेलिस्ट से ऑल चैप्टर को आप लोग चैप्टर वाइज चैप्टर को रीड कर सकते हैं। फाइनली हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं आज चैप्टर नंबर 8 को। जैसे कि आप लोगों को मालूम होगा, हम लोगों ने चैप्टर नंबर 6, चैप्टर नंबर 7 और चैप्टर नंबर 8 तीनों में जो है हम लोग गज़ल कवर कर रहे हैं। और गज़ल का जो है कोई नाम नहीं होता है, उसका पहला मिसरा से ही उस गज़ल को जाने जाते हैं। फाइनली चैप्टर नंबर 8 के गज़ल का पहला मिसरा है, उस पर भी दुश्मनों का कहीं साया पड़ गया, इसका जो है पहला मिसरा है। और इस गज़ल को लिखने वाले का नाम है khalilur rahman Azmi, यानी इस गज़ल के मुसन्निफ़ हो गया आपका khalilur rahman Azmi. आइए हम लोग चैप्टर नंबर 8 के question नंबर 1 को सबसे पहले देखेंगे। question नंबर 1 में है khalilur rahman Azmi की पैदाइश कहाँ हुई? आजमगढ़, कानपुर, लखनऊ, फैज़ाबाद। सारे स्टूडेंट फटाफट से बताइएगा, मैं आप लोगों को पहले बता दे रहा हूँ ताकि आप लोगों को थोड़ा आंसर करने में भी मज़ा आए और याद भी रहे, फिर बाद में भी आप लोगों को बता दूंगा। सबसे पहले आप लोग ध्यान रखिए, khalilur rahman Azmi की पैदाइश कहाँ हुई? तो khalilur rahman Azmi की पैदाइश जो है आजमगढ़ के गा, गा जो है नौसीदा सुल्तानपुर में 9 अगस्त 1927 को ये जो है पैदा हुए, 9 अगस्त 1927 को। उसके बाद इनकी वफ़ात की बात करें, इनकी वफ़ात हुई थी एकम जून यानी 1 जून 1978 को। लमसम इक्यावन साल जो है इन्होंने इस दुनिया में रहा। उसके बाद मैं आप लोगों को बता दूं कि इन्होंने लेक्चरर रहा 1952 में बहैसियत लेक्चरर शोबे उर्दू, यानी उर्दू के लेक्चरर। मैं आप लोगों को बता चुका हूं कि क्लास 10 तक ही उसको क्या बोलते हैं, टीचर बोलते हैं। बाकी क्लास 12 से आ, आपको यानी आप ब-, समझ लीजिए कि कॉलेज में जो है टीचर को क्या बोलते हैं, लेक्चरर बोलते हैं। जिस भी जो भी सब्जेक्ट का जो है टीचर होते हैं उसको क्या बोलते हैं, उस सब्जेक्ट का लेक्चरर बोलते हैं। तो ये khalilur rahman Azmi जो है लेक्चरर थे अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में जो है ये उर्दू पढ़ा रहे थे, ठीक है। उसके बाद उर्दू पढ़ाते पढ़ाते यानी मुलाजिमत के दौरान ही इनकी इंतक-, इनका जो है इंतकाल हो गया 1978 ईस्वी में। कब हुआ इंतकाल? 1978 ईस्वी में। पैदाइश कब हुआ? 1927 ईस्वी में। आप ये दोनों बात याद रखिएगा, ये क्योंकि आना है, ये आता ही है ज़्यादातर जो है मुसन्निफ़ के वफ़ात हो गया, पैदाइश हो गया और उनके अहम तसानीफ़ हो गया। अब देखिए इनके अहम तसानीफ़ की बात करें, उनके 3 शेरी मजमुए शाये हुए हैं। उनके कितने मज-, मजमूए यानी शेरी मजमूए कितने शाये हुए हैं? तीन शेरी मजमूए शाये हुए हैं। ध्यान ध्यान से आप लोग सुनिएगा बारी बारी से। देखिए सबसे पहला मजमुआ है उनका कागजी पैराहन, ठीक है। ये जो शाये हुआ था 1955 ईस्वी में शाये हुआ था, 1955 ईस्वी में ये शाये हुआ था। क्या नाम है? कागजी पैरहन। उसके बाद दूसरा मजमुआ है नया ओहदनामा। क्या हो जाएगा दूसरा मजमुआ? दूसरा मजमुआ का नाम है नया ओहदे ओहदनामा। क्या हो जाएगा? नया ओहदनामा। मैं लिख दे रहा हूँ ओहदनामा, ठीक है। इस तरह आप लोगों को मिलेगा। नया तो आप लोग जानते ही हैं, बाकी फिर भी लिख दे रहा हूँ नया, ठीक है। नया ओहदनामा ये कब शाये हुआ? ध्यान रखिएगा उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में। कब शाये हुआ? उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में। उसके बाद एक मजमुआ और है जिंदगी। ये जो हम लोग पढ़ रहे हैं किसका मजमुआ पढ़ रहे हैं? ध्यान रखिएगा किसका मजमुआ पढ़ रहे हैं हम लोग? तो हम लोग ये जो पढ़ रहे हैं टोटल के टोटल क्या किसका मजमुआ पढ़ रहे हैं? शेर के मज, शेरी के मजमुआ पढ़ रहे हैं इसके। किसके? खलीलुर रहमान अज़मी के। देखिए ज़िंदगी एक मजमुआ है ज़िंदगी, ठीक है, ज़िंदगी। और ये कब शाये हुआ? ध्यान रखिएगा उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में। कब शाये हुआ? उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में ये मजमुआ शाये हुआ, ठीक है। ये हो गया यहाँ तक क्लियर आपका। ये शेरी मजमुआ हम लोगों ने तीन पढ़ा, कौन कौन सा ध्यान रखिएगा, कागजी पहराहन, उसके बाद नया ओहदनामा, उसके बाद जिंदगी। उसके बाद आगे हम लोग देखेंगे आ, आगे जो है उनके जो है आसमा ए आसमा के नाम से उनकी शायरी का एक इंतखाब भी जारी हुआ। ये जो है 2000 में यानी 2000 ईस्वी में मंजर आम पर आया था। कब आया? यानी उनके इंतकाल के कई अरसा बाद जो है मंजर आम पर आया। 2000 ईस्वी में जो है ये मंजर आम पर आया। और ध्यान रखिएगा और भी कुछ है बट ज़्यादा तो टाइम नहीं है, जो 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 इम्पोर्टेंट था मैं आप लोगों को बता दिया। फाइनली स्टार्ट करते हैं हम लोग चैप्टर को, और चैप्टर का सबसे पहला question का आंसर तो आप लोगों को मालूम हो ही चुका है। क्या हो जाएगा आपका? आजमगढ़ ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। उसके बाद सारा का सारा आप लोगों को बताना है, मैं तो लगभग मैं कुछ कुछ बता ही दिया हूँ और आप लोगों को अपने से बताना है, ठीक है। देखिए पूछ रखा है खलीलुर रहमान अज़मी आला तालीम कहाँ हासिल की, तो देखिए आला तालीम जो है अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में हासिल किया और अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में ही ये बहैसियत लेक्चरर यानी बहैसियत लेक्चरर उर्दू यानी उर्दू के लेक्चरर के जो है इसमें जो है ये अलीगढ़ ही में पढ़ाने लग गए। उसके बाद आजमगढ़ में इनकी जो है इब्तदाई तालीम हुई थी, ध्यान रखिएगा। उसके बाद सवाल नंबर तीन है, सवाल नंबर तीन में पूछ रखा है खलीलुर रहमान अज़मी की वफ़ात कहाँ हुई? अलीगढ़, आजमगढ़, कानपुर, सहारनपुर। देखिए खलीलुर रहमान अज़मी की वफ़ात जो है कहाँ हुई थी? अलीगढ़ ही में जो है। मैं आप लोगों को बताया था ना कि पढ़ाते पढ़ाते जो है इनका वहीं जो है अलीगढ़ में यानी मुलाजिमत के दौरान ही इनका इंतकाल हो गया था अलीगढ़ में, ठीक है। देखिए सवाल नंबर चार पूछ रखा है कितने साल की उम्र में खलीलुर रहमान अज़मी की वफ़ात हुई। मैं आप लोगों को बताया था ना इक्यावन साल की उम्र में जो है खलीलुर रहमान आज़मी की जो वफ़ात हुई थी। उसके बाद सवाल नंबर पाँच में खलीलुर रहमान आज़मी ने किसकी निगरानी में पीएचडी का मुकाला लिखा। देखिए प्रोफेसर रशीद अहमद सिद्दीकी के मुकाबले में जो है ये लिखा था। ध्यान रखिएगा, khalilur rahman Azmi ने किसकी निगरानी में पीएचडी का मुकाला लिखा था? तो प्रोफेसर रशीद अहमद सिद्दीकी के इस निगरानी में जो है ये मुकाला लिखा था। उसके बाद सवाल नंबर सिक्स है। सवाल नंबर सिक्स में पूछ रखा है, इस पर इस पर भी दुश्मनों का कहीं डॉट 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 पड़ गया, मिसरा मुकम्मल कीजिए। आप लोगों ने पहले ही पहले ही लाइन में आप लोग देख लिए थे, यहाँ क्या हो जाएगा, साया। इस पर भी दुश्मनों का कहीं, उस पर भी शायद आ, इस इस नहीं होगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा, उस पर भी दुश्मनों का कहीं साया पड़ गया, मिसरा मुकम्मल हो गया आपका, ठीक है। सवाल नंबर सेवन में पूछ रखा है, देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट ये चैप्टर जो हम लोग कवर कर रहे हैं ना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप लोग सारा का सारा वीवीआई question समझ के सारा का सारा याद कर लीजिए। देखिए अगला सवाल, सवाल नंबर सेवन में है, कागजी पैरहन किसका शेरी मजमुआ है? आप लोगों को मैं पढ़ाया अभी अभी, khalilur rahman Azmi का जो है शेरी मजमुआ है। किसका है? khalilur rahman Azmi का 2021 में पूछा है ये question. देखिए अगला सवाल, सवाल नंबर एट में पूछ रखा है, दर्ज ज़ैल में khalilur rahman Azmi की तसनीफ कौन है? ये को 2017 में पूछ रखा है। उर्दू अदब की तारीख, तरक्की पसंद अदबी तारीख, उसके बाद उर्दू में तरक्की पसंद अदबी तहरीक। मैं आप लोगों को बताया था ना, 2000 ईस्वी में ये शायद एक शाये हुआ था, तो सॉरी सॉरी 2000 ईस्वी में नहीं, तरक्की पसंद अदबी तहरीक जो 1972 में छपकर मंजर आम पर आया था। कब आया था? 1972 ईस्वी में। ये जो है उर्दू में तरक्की पसंद अदबी तहरीक कब आया था? 1972 ईस्वी में जो है मंजर आम पर छप करके ये आया था। ध्यान रखिएगा, उर्दू में तरक्की पसंद अदबी तहरीक ये किसका मजमुआ है? तो khalilur rahman Azmi का ही है। आप लोग ध्यान रखिएगा, ये question 2021 में पूछा गया है। इसका finally right answer option number D. उसके बाद देखिए अगला सवाल, सवाल नंबर नाइन में पूछ रखा है, जिंदगी ए जिंदगी किसका शेरी मजमुआ है? मैं आप लोगों को पढ़ाया ना एक बार, जिंदगी ए जिंदगी ये khalilur rahman Azmi का ही शेरी मजमुआ है। 2018 में पूछा गया question है। सवाल नंबर टेन है, क्या है सवाल नंबर टेन में? मंदरजा शेर में आ, क्या पूछ रखा है? मंदरजा ज़ैल शेर में घना दरख्त से क्या मुराद है? जी चाहता तो बैठ जाता यादों की छाँव में, ऐसा घना दरख्त भी जड़ से उखड़ गया। यानी ये शेर जो है, ये दोनों मिसरा जो है, इस दोनों मिसरा में जो यहाँ पे लिखा है घना दरख्त, इससे क्या मुराद है? तो इससे मुराद है याद। क्या है इससे मुराद? याद। Option number C will be the right answer. सवाल नंबर ग्यारह क्या है? जी चाहता तो बैठ बैठता यादों की छाँव में, ये मिसरा किस शायर का है? ये मिसरा जो है किसका है? khalilur rahman Azmi का ही है। Option number A will be the right answer. उसके बाद आगे के question हम लोग देखेंगे, थोड़ा सा वेट करें आप लोग। अगला सवाल, सवाल नंबर बारह में khalilur rahman Azmi का ताल्लुक किस मारूफ तालीम तालीमी इदारे से था? तो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से था ताल्लुक। सवाल नंबर तेरह में पूछ रखा है, सवाल नंबर तेरह में क्या पूछा है? सवाल नंबर बारह का आप लोग ध्यान से सुन लीजिएगा, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी। ठीक, उसके बाद तेरह नंबर question, हम बांसुरी पे मौत की गाते रहे नगमा तेरा, ये किसकी गज़ल का, ये जो है किसकी गज़ल का मिसरा है? तो रहमान अज़मी की गज़ल का मिसरा है। सवाल नंबर तेरह का option number B will be the right answer. उसके बाद देखिएगा अगला सवाल, सवाल नंबर चौदह, इनमें से किस शायर का ताल्लुक अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से रहा? अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से अली ए, किसका रहा था? ध्यान रखिएगा यहाँ पे आपका चौदह में ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। क्या होगा? चौदह सॉरी चौदह नंबर का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? मिजाज लखनवी। क्या हो जाएगा? मिजाज लखनवी लखनवी। इसका भी जो है आ, किससे रहा था ताल्लुक? अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से। उसके बाद खलीलुर रहमान अज़मी, इसका तो रहा ही था। उसके बाद सवाल नंबर पंद्रह है, क्या पूछ रखा है? इनमें खलीलुर रहमान अज़मी का मजमुआ कौन है? शुमाल और जुनूब, जुनूब और शुमाल, शुमाल और मशरिक। उसके बाद नया ओहदनामा। हम लोगों ने शेर का मजमुआ पढ़ा था। क्या पढ़ा था? नया ओहदनामा, जिसमें सिर्फ हम लोग ओहद लिखे थे और नामा लिखे थे। उसके बाद बाद में हम लोग लिखे थे नया, यहाँ पे लिखे थे ना नया। ध्यान रखिएगा क्या हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी, जिन्होंने भी बताया बिल्कुल आप लोगों का परफेक्ट है। उसके बाद सवाल नंबर सोलह पूछ रखा है, खलीलुर रहमान अज़मी की पैदाइश कब हुई? खलीलुर रहमान अज़मी की पैदाइश हम लोगों ने पढ़ रखा उन्नीस अगस्त उन्नीस सॉरी नौ अगस्त उन्नीस सौ सतासी उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी, नौ अगस्त उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी। Option number B will be the right answer. उसके बाद सेवन सेवन सत्रह नंबर question है, खलीलुर रहमान अज़मी को किस यूनिवर्सिटी के शोबे उर्दू में लेक्चर लेक्चरर की मुलाजिमत मिली? तो सेवेंटी नंबर question का क्या हो जाएगा perfect answer? Option number A Aligarh Muslim University. उसके बाद सवाल नंबर अठारह है, सूरज है गोना मेहरबा है सरपा सरेपा डॉट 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 साहिबा मुनासिब लफ्ज से खाली जगह को पूर्ण कीजिए। क्या हो जाएगा? फटाफट से आप लोग जवाब कीजिएगा। सवाल नंबर अठारह का सही आंसर की बात करें, ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा? नया। ऑप्शन नंबर बी यानी नया। उसके बाद अगला सवाल, सवाल नंबर उन्नीस में पूछ रखा है, ए आसमा ए आसमा दायम रहे साया तेरा, यह किसका शेरी मजमुआ है? क्या हो जाएगा? यगाना चंगेजी, ऑप्शन नंबर ए। सवाल नंबर बीस में पूछ रखा है लास्ट question, खलीलुर रहमान अज़मी की वफात कब हुई? खलीलुर रहमान अज़मी की वफात की बात करें कब हुई थी? फटाफट से आप लोग बताइए एक बार। चलिए बहुत अच्छा, वेरी गुड। जिन्होंने भी ऑप्शन नंबर उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी दिया है, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल आप लोगों का परफेक्ट है। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए यानी उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी। फाइनली हम लोगों ने चैप्टर नंबर एट को Hissa नसर, ये सॉरी Hissa nazam यानी हिस्से शायरी के जो है चैप्टर नंबर एट को कवर कर चुका है। अगर आप लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कीजिए फटाफट से जल्दी से। चलिए जितने स्टूडेंट वाचिंग कर रहे हैं फटाफट से आप लोग वीडियो को जो है लाइक कीजिए। उसके बाद मैं आप लोगों को बता दूं, अच्छे से आप लोग इस चैप्टर को जो है याद कर लीजिएगा। इसका पीडीएफ तो मैं अभी दिया नहीं हूँ और दो तीन दिन में जो है इसका रेडी हो जाएगा, कंप्लीट पीडीएफ आप लोगों को मिल जाएगा। फाइनली अगर आप लोग इसका कंप्लीट नोट्स पीडीएफ लेना चाहते हैं, जो भी न्यू स्टूडेंट जुड़ना चाहते हैं, इस नंबर पर राब्ता करें नौ सौ पचास आठ सौ इक्कीस।
उसके बाद सैंतालीस साठ, क्या हो जाएगा सैंतालीस साठ। इस नंबर पर राब्ता करके कंप्लीट नोट्स पीडीएफ को याद रख सकते हैं या इसको जो है कंप्लीट नोट्स पीडीएफ को प्रोवाइड कर सकते हैं। और बाकी मैं आप लोगों को बता दूं, आप लोग इसका इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखिए, इनकी khalilur rahman azmi की पैदाइश हुई थी नौ, नौ अगस्त 1927 ईस्वी को। और इनके शेरी मजमुआ क्या क्या नाम है, कागज़ी पैराहन, नया ओहदनामा, उसके बाद ज़िंदगी, ये तीन होगी आपका। इनकी वफ़ात याद रखेंगे आप लोग, इनकी वफ़ात 1978 ईस्वी में, लगभग इन्होंने इक्यावन साल ज़िंदा रहा। उसके बाद अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से आला तालीम हासिल किया और यहीं जो है बहैसियत लेक्चरर शोबे उर्दू, यानी उर्दू के हैसी-, उर्दू की लेक्चरर की हैसियत से तालीम देने लगे बच्चों को। उसके बाद ये जो है दौरान मुलाजिमत ही इनकी जो है इंतकाल हो गया। कब इंतकाल हुआ मैं आप लोगों को पहले ही बता दिया, 1978 ईस्वी को इनका इंतकाल हो गया। ठीक है, बाकी यही था सारा चीज़ इंपॉर्टेंट, और जो भी मैं आप लोगों को चैप्टर में पढ़ाया वो सारा भी इंपॉर्टेंट था, आप लोग ध्यान से याद कीजिएगा सारे स्टूडेंट। ठीक है, चलिए मिलते हैं एक अगली क्लास में। वीडियो अच्छा लगा है दिल से लाइक करके और दिल से शेयर कीजिएगा सभी फ्रेंड तक। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, जब तक के लिए खुदा हाफिज़, जय हिंद, जय भारत।